Hey friends, welcome back to Skylight. कैसे हैं आप सब? सो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में बच्चों के हेल्थ का, उनके स्किन का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इस सर्दियों के मौसम में वातावरण में नमी की कमी होती है, जिसकी वजह से स्किन जो होती है वो अपने मॉइस्चर को, अपनी नमी को खोने लगता है। तो इस मौसम में अपने बच्चे की स्किन को ड्राई होने से बचाने के लिए आप उन पर बॉडी लोशन अप्लाई करते रहे, फेस पर फेस मॉइस्चराइजर अप्लाई करते रहे और हफ्ते में तीन से चार बार उन्हें ल्यूकवार्म वाटर से बाथ दें। तो इस मौसम में बच्चे की स्किन को सॉफ्ट और ग्लोइंग करने के लिए आज मैं आपको कुछ Home Remedies बताने वाली हूँ। कुछ दिनों से बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम बच्चे की जो स्किन है वो ड्राई हो गई है, उनकी गाल फट रहे हैं, उनके होंठ फट रहे हैं, उसके लिए आप कुछ Home Remedies बताइए। तो इसलिए मैं आज आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ। बट उसके पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप बच्चे को कोई भी होम रेमेडी अप्लाई करने से पहले उन पर एक पैच टेस्ट जरूर कर लें। तो फिर देर किस बात की, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एक क्लीन बाउल, उसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून के करीब कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पर जो मैं कोकोनट ऑयल का यूज़ कर रही हूँ वो है मैक्स केयर का प्योर कोकोनट ऑयल। और ये जो कोकोनट ऑयल होता है इसमें बहुत सारे फैटी एसिड्स प्रेजेंट होते हैं और ये स्किन को हाइड्रेट और प्रोटेक्ट भी करते हैं। साथ ही इसमें लाइनोलिक एसिड होता है जिसे हम विटामिन एफ के नाम से जानते हैं, जो स्किन के मॉइस्चर को रिटेन करके रखता है। इसमें लॉरिक एसिड भी होता है और साथ ही इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती है। कुछ देर धूप में रखने के बाद ये बिल्कुल पिघल गया, उसके बाद मैं इसका यूज कर रही हूँ। तो सेकंड हम यहाँ पर ले रहे हैं हनी को। तो यहाँ पर मैं टू टीस्पून के करीब हनी को लूंगी। तो फ्रेंड्स, जो हनी होता है इसके बारे में तो सबको पता ही है कि कितना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है स्किन के लिए, क्योंकि इसमें extremely moisturising and hydrating properties होती है। स्किन को ये डीपली हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है, साथ ही स्किन को सॉफ्ट और स्मूथ भी बनाता है। हीलिंग प्रॉपर्टीज भी इसमें बहुत ज़्यादा कमाल की होती है। अगर बहुत ड्राई स्किन है तो आप हनी को अप्लाई कीजिए, आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएगी। साथ ही डैमेज स्किन को नरिश भी करता है। सो फ्रेंड, आपने कभी ना कभी लाइफ में विक्स वेपोरब का तो यूज़ किया ही होगा। जब आपको सर्दी हो जाती है तो आप विक्स वेपोरब लेते हो और उसे अपने नोज पर अप्लाई कर लेते हो। तो आपने उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है वो आपने देखी होगी। ठीक आपको इसकी भी कंसिस्टेंसी वैसे ही बनानी है, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना और बिल्कुल वैसे ही बनकर आपका ये रेडी हो जाएगा। उसके बाद आपको एक क्लीन कंटेनर में इसे भर कर रख लेना है और जब भी आपको लगे कि आपकी बेबी की स्किन जो है वो ड्राई हो गई है, फट रही है, चाहे वो गाल हो, चाहे वो कुहनिया हो या नीज हो, एल्बो हो, तो आप वहाँ पे इसे थोड़ा थोड़ा करके अप्लाई करते रहें। तो यहाँ पर मैं अपने हाथों पर इसे अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। आपको कुछ इस तरह से अप्लाई करना है और बिल्कुल लगाकर छोड़ नहीं देना है। आपको कुछ देर के लिए इसे मसाज करना है, चाहे वो चिक्स हो, गाल वगैरह हो या आपके एल्बोज हो या नीज हो बच्चे की। आपको अच्छे से अप्लाई करके वहाँ पर दो तीन मिनट तक मसाज कर देना है ताकि जो भी इंग्रेडिएंट है वो स्किन के अंदर पेनिट्रेट हो जाए।
तो दो तीन मिनट मसाज करने के बाद आपको इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आपको ल्यूकवार्म वाटर से इसे वॉश कर लेना है, या तो आप किसी गीले कॉटन से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो इस रेमेडी को आप बच्चे के फेस पर और उसकी पूरे बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ जहाँ बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है बच्चे की, वहाँ पर आप थोड़ी मोटी लेयर अप्लाई कीजिए। यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं और मैं अपने हाथों को ल्यूकवार्म वाटर से अच्छे से क्लीन करके फिर आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि जो मेरा हाथ है वो कितना ज़्यादा हेल्दी और ग्लोइंग दिख रहा है और कितना ब्राइट हो गया है पहले से। तो आप यहाँ पर विजिबल डिफरेंस भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए स्किन मेरी कैसी दिख रही है और यहाँ पर मेरी स्किन जो है वो कैसी दिख रही है, बिल्कुल ब्राइट और ग्लोइंग दिख रही है। तो ये जो होम रेमेडी है ये बिल्कुल मैजिकल वाला होम रेमेडी मैंने आपको बताया है आज। और इसे अगर आप रेगुलर अपने बेबी के ड्राई स्किन पर अप्लाई करते हो तो धीरे धीरे करके जो ड्राई स्किन की प्रॉब्लम है बेबी पर वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। सो फ्रेंड, अगर आपको आज की वीडियो मेरी अच्छी लग रही है तो नीचे दिए गए लाइक के बटन पर अभी क्लिक कर दीजिए, नहीं तो आप बाद में भूल जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट रेमेडी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है क्लीन बाउल और उसमें ऐड कर रहे हैं वन टेबल स्पून के करीब कोकोनट ऑयल। तो यहाँ पर जो मैं कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ वो है मैक्स केयर का कोकोनट ऑयल और इसका यूज़ मैं कर रही हूँ कान्हा पर लगभग ढाई साल से। नेक्स्ट हम यहाँ पर लेंगे ग्लिसरीन को। तो फ्रेंड्स, अगर आपका बेबी जो है बहुत छोटा है तो आप बेबी ग्लिसरीन का यूज़ यहाँ पर कर सकती हैं। जो मेरा बेटा है वो ढाई साल से ऊपर का है, इसलिए मैं यहाँ पर जो ग्लिसरीन जो हम लोग यूज़ करते हैं उसी ग्लिसरीन का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून के करीब ग्लिसरीन को ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ रोज़ वाटर को। तो यहाँ पर मैं वन टीस्पून के करीब रोज़ वाटर को ऐड करूँगी। अब हमें इन तीनों इंग्रेडिएंट को कुछ इस तरह से मिक्स करना है कि ये थिक कंसिस्टेंसी में कन्वर्ट ना हो जाए। तो जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे ये थिक होने लगेगा। सो फ्रेंड, आपने ग्लिसरीन के बारे में तो सुना ही होगा। जो ग्लिसरीन होती है वो स्किन में मॉइस्चर को लॉक करके रखती है, स्किन में हाइड्रेशन को बनाकर रखती है, एक चमक लेकर आती है स्किन में। ग्लिसरीन जो होती है वो स्किन को सॉफ्ट, सपल और स्मूथ बनाने का काम करती है, साथ ही स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करने का भी काम करती है। तो यहाँ पर हमारी जो रेमेडी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल थिक कंसिस्टेंसी का यहाँ पर ये बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं इसे अपने हाथों पर आपको अप्लाई करके दिखाऊंगी। आप इसे किसी क्लीन कंटेनर में एक हफ्ते के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और आपको फ्रिज में रखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं पाँच मिनट तक अच्छे से मसाज कर लूंगी और जहाँ जहाँ बच्चे की ड्राई स्किन होती है, जैसे गाल हो गए, एल्बो हो गए, नीज हो गए, आप अच्छे से बच्चे की स्किन पर से मसाज कीजिए और पाँच मिनट के बाद दस मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो मसाज करने से यहाँ पर फ़ायदा ये होगा फ्रेंड्स कि जो भी इंग्रेडिएंट है इस रेमेडी में वो सभी बेबी के स्किन पर अच्छे से पेनिट्रेट हो सकेगा और अपना काम कर सकेगा। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी ल्यूकवार्म वाटर से। तो यहाँ पर मैंने अपने हाथों को वॉश कर लिया और आप देख सकते हैं कि जो मेरा हाथ है वो कितना ज़्यादा ब्राइट और ग्लोइंग हो गया है।
सो फ्रेंड, Dry और डल स्किन के लिए दो Home Remedies मैंने आपको बताई और ये जो दो Home Remedies है, अगर आप इसे रेगुलर अप्लाई करते हो अपने बेबी के स्किन पर जहाँ जहाँ ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है, जैसे कि चिक्स पर और एल्बोज पर, नीज पर, अगर बच्चे की Skin Dull हो गई है ठंड में तो आप इसे पूरे बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं, पूरे फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये बिल्कुल मैजिकल वाला Home Remedy मैंने आज आपको बताया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल अंतर आपको साफ नजर यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर आपको एक बात की ध्यान ये रखनी है फ्रेंड्स कि जो ठंड के महीने में कोकोनट ऑयल होता है ये जम जाता है, तो जब भी आप इसे बना के स्टोर करके रख रहे हो तो ये थोड़ा सा पिघल जाए, उसके बाद ही आप बेबी पर इसे अप्लाई कीजिए। तो चाहे आप धूप में इसे रख सकते हो या किसी गर्म एरिया पर भी आप इसे रख सकते हो, उसके बाद आप बेबी पर अप्लाई कर सकते हो। सो फ्रेंड, ये थी मेरी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो नीचे दिए गए लाइक के बटन पर क्लिक कीजिए। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार मेरे चैनल पर आया है, तो नीचे दिए गए लाल बटन मतलब सब्सक्राइब के बटन पर आपको क्लिक करना है। साथ ही आपको नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करना है ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर, बाय।